आश्री अतिराजाय विवेकानन्द सूरये सच्चेत सुखस्वरुपाय स्वामी ने तापहार ने हम लोग स्वामी विवेकानन्द के इंस्पायर टॉक्स जिसका हिंदी अनुवाद देवानी है उसका पाठ कर रहा है और स्वामी विवेकानन्द ने ये इंस्पायर टॉक्स ये उबदेश अमेरिका में और 695 में थाउजन्ड आइलेंड पार्क नामे के स्थान पर कुछे सिलेक्टेड समगत बाराय चौदा कुछ शिश्च थे उनको दिये थे और जब हम पढ़ते हैं इसको तो हम देखते हैं कि सच मुछ इनकी जो क्वालिटी है जो स्टैंडर्ड है इनका जो स्तर है वो स्वामी विवेक अनंद के अन्य जो लेक्टर वियाख्यान इत्यादी हैं उनसे भिनना भारत के उत्थान के लिए स्वामी विवेक अनंद ने जो भारत में प्रवचान दिये थे बारत के वियाख्यान है शिकागो में वियाख्यान है तो उनका जो स्तर है क्वालिटी वो तो है ही अच्छा ही है लेकिन यहां पर देखते ही लगता है कि स्वामे जी मानो भाव में विभोर हैं समाधी से बूल रहे हैं और बोल जो रहे हैं वो सारी चीज़ें एक अध्यंत उच्छ आध्यात्मिक्स तरसे बोल रहे हैं स्वामाध उच्छ आध्यात्मिक्स तरसे बोल रहे हैं और उनकी एक शिश्या मिस एलन वाल्डो ने रिकॉर्ड किया और हमने यह भी देखा था कि जो रिकॉर्ड है वो कुछ अपूर्न से प्रतित होते हैं लगता है कि कुछ बात चूट गई है कुछ बात लिखी हुई है कुछ ठीक से लिखी नहीं गई है और आज भी हम देखेंगे कि कई बातें ऐसी हैं जो लगता है कि जो शास्त्र के अनुसार नहीं है तो यह हो सकता है कि एलेन बॉल्डो लिखने में कहीं गलती करती है तो यह सारी बाते हम पहले भी देख चुके हैं आज हम पुना प्रारंब करते हैं पार्ट 24 जुलाई का हमने कुछ पार्ट कर लिया था एक परेग्राफ किया था हम उसको तेजी से देख चाते हैं स्वामे जी क्या कहते हैं The powers acquired by the practice of yoga are not obstacles for the yogi who is perfect but are apt to be so for a beginner though through the wonder and pleasure excited by their exercise Siddhis are the powers which mark success in the practice and they may be produced by various means such as repetition of a mantra by yogic practice meditation, fasting or even by the use of herbs and drugs the yogi who has conquered all interests in the powers acquired and he renounces all virtues arising from his actions comes into the cloud of virtue name of one of the states of samadhi and radiates holiness as a cloud rains water ये paragraph हम पढ़ चुके हैं जिन्होंने योग में पूर्ण रूप से सिध्धी प्राप्त कर लिये यहाँ पर स्वामी विवेकानंद सिध्धियों की ब्राद कर ले और आप लोगोंने जो इसके पहले की classes अटेंट की हैं आप जानते होंगे कि स्वामी विवेकानंद पातंजल योग सूत्र पर विस्तार से बोल रहा है पातंजल योग सूत्र पर बोलने का एक और लाभ या एडवांटेज वहया है कि वहाँ पर आप आधुनिक युक्ति के अनुसार समझा सकते हैं अगर अद्वेत वेदान्द की बात भी बीच बीच में स्वामी विवेकानंद बोलते हैं आज भी हम दिखेंगे स्वामी विवेकानंद बात करेंगे उसकी लेकिन वो जो अमेरिकन ब्रेन है और सामान्य व्यक्ति का मस्तिष्क है तो अद्बेत वेदां समझना जरा कथे लगिन अगर पातंजल योगसुत्र के बात करें चित्यवृत्त्य निरोथ की बात करें यम नियम की बात करें तो वो आसान हो जाता है एक यह भी कारण हो सकता है कि स्वामी जी ने कई स्थारों पर पात अंजल योग सूतर की चर्चा की और जिन लोगों ने यहाँ पर classes regularly रेगिलरली सुनी है अटेम की है आप जानते होंगे कि हमने बहुत सारी बात है योग सूतर की की है स्वामी जी यहाँ पर योग की सिध्धियों की बात ये कहते हैं कि जिनोंने योग में पूर्ण रूप से सिध्धी प्राप्त कर ली है उनके लिए योग सिध्धी आदी विखन नहीं है किन्तु प्रवर्तक के लिए जो बिगनर्स हैं उनके लिए ये विखन स्वरूप हो सकती है श्री राम कृष्ण को सिध्यां प्राब्दे थी स्वाभाविक था उनको जो चाहे वे कर सकते थे यहां तक कि एक बार उन्होंने अपने गले में कैंसर था और श्री राम कृष्ण उनके ट्रीट्मेंट के लिए अपने काशिपुर्भागान में थे और उनके यह शिष्ष लोग जो है एक पेड़ के नीचे एक व्रिक्ष के नीचे उन्होंने पिकनिक करने का सोचा और वहां पे वे गए और लोग मजा कर रहे थे पिकनिक कर रहे थे और मास आरदा उन्होंने देखा कि शिराम कृष्ण जो अट भी नहीं सकते थे विस तर से कैंसर था गले का वो तेजी से जा रहे हैं और तेजी से कहीं गए और तेजी से वापस आ गए मास आरदा में जहा अंतर दिष्टी थी उन्होंने भी एक योकिक्षमता है जो भी कहती उन्होंने श्री रामकृष्ण से भागत में पूछा कि आप कहां गए थे श्री रामकृष्ण क्या क्या तुमने देखा देखे कि हां मैंने देखा श्री रामकृष्ण अपने सूक्ष में शरीर में गए थे स्थूर शरीर वहीं बिस्तर में पढ़ा हुआ था उसमें शूक्ष्म शरीर में हो गए थे उन्होंने कहा कि जिस पेड के नीचे ये लोग पिकनिक कर रहे हैं वहां पर एक भड़ा भयानक क्रोधी विश्धर सर्प है उसको मैं वहां से भगाने के लिए हटाने के लिए गया तो शरी रामकृष्ण की ये सिद्धियों का हम बिच-बिच में के दिश्धान तो प्राप्त करते हैं लेकिन उनके लिए ये बाधाय नहीं थी ये उनके लिए स्वाभाविक था अब दूसरा दिश्धान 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 बैठ कर दूर दर्शन और दूर श्रवन कर सकते हैं कि नहीं यह दूर दर्शन और दूर श्रवन पहले सिद्धियांती हुआ करती थी लोग ध्यान करते थे सिद्ध होता थे उसके बाद में दूसरे वहां से अमेरिका में लोग से बातचित कर लेते थे यह अमेरिका में क्या हो रहा है वो देख लेते थे लेकिन आज के जमाने में आप सामने रख लीजिए और बात कर लीजिए आज कल तो वो TV कॉंफरेंसिस हुआ करती है तो इसमें कोई किसी को आश्चरी नहीं लगना बड़े के लिए आश्चरी नहीं छोटा बच्चा उसके लिए आश्चरी उसी को छोड़ेगा नहीं वह हमेशा उसको लेकर रहेगा उसके लिए क्या है ये सिथिया ये उसे लिए स्वामी जी ये कहते हैं कि powers acquired by the practice of yoga not obstacles for yogi who is perfect एक सिथ योगी उसके लिए अनिमा लखिमा महिमा गरिमा प्राप्ति इशावसाइत्वम इशित्वम ये अश्ट सिथिया चोटे हो जाना हनुमान जी चोटे हो जाते थे बड़े हो जाते थे भारी हो जाना हलके हो जाना कपास जिसा हो जाना ये पत्थर जिसा भारी हो जाना ये सब सिध्धियां योगी को प्राप्त हो जाती है अपने हाथ से चंद्रमा को सफर्ष कर लेना इशित्व जगत की स्रिष्टि स्थिति करने का संभाव बना लेना विश्वामित्री ने अलग से एक ग्रह बना दिया था तो ये सिध्धियां जो लोग सिध्ध परिपक्व सिध्ध शिध्पूरुश होते हैं उनके लिए ये बाधाय नहीं होती लेकिन दूसरों के लिए for the beginners wonder and pleasure आश्चर ये भी है बच्चा जो है वो देखके आश्चर ये होता है और उसको सुख मिलता है आनन्द मिलता है और इसलिए इन सिध्धियों में लोग फस जाते है हिंदी में इसको कहा आनन्द और विश्मय का भाव आ जाता है यहां तक तो स्वामे जी कहते हैं और सिध्धियां बहुत प्रकार की हैं कई प्रकार की सिध्धिया विभूति पाद नामक जो प्रातंजल योग सुद्र का तीसरा अध्या है वो सिध्धियों से भरा लिकिन दूसरे अध्याय में भी सिध्धियों का वड़ना रगा दूसरा अध्याय क्या है साधन पाद और साधन पाद में क्या है वहाँ पर अहिं करने के बाद वहीं पर भी कहा गया है कि अगर आप सत्य में प्रतिष्ठित हो जाओ अहिंसा में प्रतिष्ठित हो जाओ तो क्या हो जो अहिंसा में प्रतिष्ठित हुआ अहिंसा प्रतिष्ठायाम वैरत याग है अगर कोई व्यक्ति अहिंसा में प्रतिष्ठित हो जावे त नहीं आता, कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति यदि वैठा है, तो उसके पास में एक शेर और बकरी, दोनों सांथ चुपचाब बैठेंगे, शेर और बकरी जो है, उनका वहर भाव चला जाए, तो इसको आप आहिन साफ नहीं कहेंगे, तो क्या कहेंगे, सत्य प्रतिश्टित होने प वाला है, वो जान जाएंगे, अब पता चल जाएगा, शेर रामकृष्णे के छोटे-छोटे ते स्टान थे, शेर रामकृष्णे कहते हैं, राखाल को भूख लगी ना, राखाल कहता हमरे भूख लगी, तो ठाकुर ने क्या किया, ओ गंगा में जाके, गंगा किनारे जाक बोले, ओ, गौर्दासी, राखाल को भूख लगी, कुछ लेके आओ, राखाल ने कहा, आप क्यों बुरा बुरा लगा, बच्चे थे, लड़के थे, उने कहा, आप ये क्या कर रहे हैं, एनौस क्यों कर रहे हैं, तो भूख लगी तुझे बताने से क्या, उसको बोलने से क् अक्सान है अगर तुमको भूक लगी है तो बोलो भूक लगी है और उसके बात क्या हुआ गौरी मा रजगुर्ला हुजरा लेके आए ठाकोर बहुत प्रसंद हुआ अब स्वामी जी यहां पर जो बात कहते हैं इसके आगे वो है सिध्धी या विभूती आदी योग साधना क मार्ख में ठीक ठीक अर्शर होने का चिन्हस वरूप है एक और तो स्वामी जी कहते हैं कि यह बाधा बन सकती हैं बड़े बड़े योगी हो जाते हैं उसके बाद में फस जाते हैं उसके अंदर लेकिन दूसरी और ये भी कहते हैं कि सिध्धि and powers they mark their success in the practice हम साधना कर रहे ह ध्यान जब कर रहे हैं, आप लोग सभी नियम इतरूप से निष्टा पूर्वक ध्यान जब कर रहे हैं, तो कुछ न कुछ तो होना चाहिए, स्वामी जी कहते हैं, कि उससे सिध्या प्राप्त होती है, स्वामी जी ने, आप लोगों ने अगर राज योग पढ़ा होगा, ठी राज योग में स्वामी विवेक आनन्द, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारना, ध्यान, इत्यादिका वहाँ पर वर्णन करते हैं, और वहाँ पर वर्णन करते हुए कहते हैं, कि अगर आप आसन में बैठो, प्राणायाम करो, तो क्या होगा, छे महिने में आपका च चहरा जो है चमठने लग जाएगा, आपका चहरा सुंदर हो जाएगा, रिलेक्स्ठ फीलिंग होगा, आपके जीवन में एक तनाव दूर होने के कारण, चहरा जो है उसमें एक सोंद्यरी बार्ट हो जाएगा, वह आकर्षक हो जाएगा, आपकी वार्णी जो है वो मधूर हो जाएगी आपको जोती दिखाई देने लग जाएगी स्वामी जी कहते हैं कि आपको कुछ धोनिया सुनाई देने लग जाएगी छे महीन हम तो हम तो बच्चे थे उस समय कॉलेज में पढ़ते थे 18-19 अर्श की और वहाँ पर स्वामी जी का जब राज्योग पढ़ा है पता नहीं आप लोगो प्रभा होता है कि नहीं हम लोग जब पढ़ते थे तो छोड़ नहीं पाते थे और राज्योग पढ़कर ऐसा आकर्शन होता था स्वामी जी ने जैसा कहा प्राणायाम करना प्राणायाम शुरू कर दिया लेकिन स्वामी जी कहते हैं कि गुरू होना चाहिए नहीं तो मारफ्रष्ट हो सकते हैं प्राणायाम के बुरे प्रभाव हो सकते हैं प्राणायाम अगर आपने ज़्यादा किया तो हार्ट के उपर और रिदय पे उसका प्रभाव पड़ सकता है ये मैं अब बूल रहा हूँ as a doctor लिकिन पहले तो नहीं समझते थे हम सोच रहे थे कि गुरु मिले हैं तो अच्छा है और प्रभू की कृपा इन दोर में आगया स्वामी सत्सरुपानंजी मासारदा के शिष्य और उन्होंने आश्रम शुरू कर दिया एक rented house में एक किराय के hall में उन्होंने आश्रम शुरू किया किसी ने हमको बता दिया हम देखते देखते पहुंच गया उनके पास में एक दिन कॉलेज के बाद में अब जानते भी नहीं थे हाख खड़े हो के प्रणाम की आप नीचे जुक के प्रणाम अनाम कौन जानता है बच्चे थे उन्हेंने चटाई थी नीचे फर्ष पे बैठे हुए थे कहा चटाई लो बिछा बैठो नाम पूछा क्यों है कि मैं राजयोग पढ़ रहा हूं सामी वेगन का अच्छा और मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं और वहां स्वामी जी कहते हैं कि अगर प्रैक्टिस करो तो गुरू की आवशक्ता है तो आप मुझे मार्ग दर्शन दीचे महराज ने पूछा क्यों राजयोग का अभ्यास कर रहा हूं प्राणायम का अभ्यास क्यों कर रहा हूं बड़ा कठिन प्रैस्टिस हमने यही कहा जो अभी आपको कहा कि हमारा चेहरा सुन्दर हो जाएगा हमारी वानी जो है वो मधूर हो जाएगी हमको जोते दीखेगी हसे नहीं स्वामी जी चेहरे पर उनके मुश्कराट तक भी नहीं आई जैसे आप लोगों ने तो अभी तो हस दिये ना मुश्कराट तक नहीं आई पिल्कुल सीरियस ली जैसे मैंने बोला था उतनी गंभीरता से वो पूछते हैं और उनने कहा कि लेकिन यह तो दूसरे मारगों से भी हो सकता है बड़ी सुन्दर बात कही अगर आप आध्यात्मिक जीवन ठीक ठीक जीएं बगवान के नाम का जब एकाग्र मन से करें थोड़ी भक्ति करें थोड़ा साधना करें अहिंसा सत्यक्तियादी का तो हमारे जीवन में परिवर्तन निश्चित होगा और इसे हम कहते हैं स्वामी जी ने जो कहा ना कि अगर आप करेंगे प्रडूस्ट पावर्स विच मार्क्टे सकसेस इन प्रैक्टिस सिद्धी मार्क्टे सकसेस इन प्रैक्टिस प्रतिक व्यक्ति के जीवन में छोटी छोटी जिसी सिध्धी मैंने कहा ये बात स्वामी जी कहते हैं छे महीने में होगा मुझे ये तो नहीं हुआ है लेकिन कुछ और हुआ था अब तो खेर बच्वन की बात है उसके बाद राइपूर में थे हमको सुन्दर गंध हाने लग गई ये एक सिध्धी योगियों के लिए उसका अब नगण्य है लेकिन ये बताती है कि तुम ठीक ठीक चल रहे हो चलते जाओ ये बात स्वामी जी यहाँ पर कहा रहे है बड़ी बात की बातों नहीं कर रहे हैं सुने शुरू में जिसा मैंने कहा यूद में ये कहा है प्रत्ती एक व्यक्ति के चीवर ठाकुर की कुछ-कुछ बातें ले लीजे उधारन के लिए मैंने का सत्य अहिंसा इत्या दी शीराम कृष्णी की छोटी-छोटी बातें ले लीजे शीराम कृष्णी क्या कहते है मुझे शौज जाना है बोल दिया जहुतला जाओंगा उसके बाद शौज की हाजत नहीं है क्या करूँ बोल दिया है वो अपना वाटर पॉट लेकर वहां तक जाते थे सत्य की रक्षा कर दें और अनेक स्थानों पर वचना मृत में आप पाएंगे शीराम कृष्ण इस जीच को कहते है सत्य की रक्षा अच्छा हम ये क्या नहीं कर सकते आज आश्रम जाएंगे इसके बाद में अरे कहां जाना ये हो गया वो हो गया नहीं हमने मनिमन संकल्प किया है जाना है तु जाना जाएंगे अब वो काम करेंगे थोड़ा संकल्प किया है मन में उसको मत बदलिये उसको पूरा कीज़े तब देखेंगे कि आपका मन जो है वो सजग हो जाएगा उसके बाद में संकल्प करना या आंग मूसे बोलना उसके बारे में आप सावधान हो जाएंगे श्री राम कृष्णि कहते है सत्य कलिकाल की तपस्या और हमने अभी महा निर्वान तंत्र पढ़ा उसमें भी कहते है कलिकाल की तपस्या है सत्या एक ही सत्या बचा हुआ है धर्म के चार चरण होते हैं उसमें कल्यूग में केवल एक चरण है या एक मेथट है वो है सत्या अब अपने मन के संकल्पों को अपने विचारों को सत्य के अनुसार सत्य का पालन करने का प्रयतने कीजिए होगा क्या इस छोटी छोटी सिद्धियां होने लग जाएंगे सामिजी समय कह रहे हैं साधना में सिद्धिजार्दे पावर्स विच मारते सक्सेस हम जो साधना कर रहे हैं उसमें कुछन कुछ मिलेगा छोटी छोटी सिद्धि मिल जाएगे हमने मन में उठाया अरे अब इतना कर रहे हैं साधना सत्य की साधना और फिर एक दिन मन में आया अरे बहुत दिन हुआ है फलाना फलाना व्यक्ति से भेट नहीं हुई मुलाकात नहीं और होगा क्या आप कमरे से बाहर निकले क्या रहे अरे मैं तुम को पहले याद कर रहा था आपके मन में सत्य संकल पूर नहीं लग जाए कुछ जो होने वाली बातें मन में अन्होनी चीज़ें या पता चल जाएंगे ये सब हो जाएं इसको कहते हैं हम छुटी छुटी चीज़ें मैं कहता हूँ आहिंसा किसी को कर्ष्ट नहीं देना सत्य अस्तिय बिना किसी के बिना दी हुई चीज नहीं लेना अपरिक रहा है संचे नहीं करना जथा संभव वस्तों को कम करना मैं कभी कभी कहता हूँ कि रोज घर से कुछ कुछ निकाली है मेरा खुद का कमरे में कितनी सारी चीज़ें पड़ी हुए हैं को ऐसी रोज डिस्कार्ट की जा सकते मैं पहले भी एक बार कह चुका हूँ यहां पर प्रोचन कि रोज ये घर से कुछ चीज़ें निकालेंगे आप देखेंगे कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो निकाले जा सकते और लाने के संबन में सावधान रही है कोई नई चीज़ खरीदनी है लानी है और तो पूछी अपने आप से इसके बिना काम चल सकता है क्या नहीं चल सकता है अच्छा आप दो चार दिन बाद में उसको लेंगे इस प्रकार से अपरिग्रह का भी धीरे धीरे अभ्यास के जाए और जो उसके परिणाम है वो आपको प्राप्त हो जाए चोटी-चोटी सिध्यां हमारे जीवन में आएंगे अच्छा अब ये तो मैंने बता दिया कुछ प्रैक्टिकल बाते हैं अब ये अगर मैं पातंजल योग शुत्र की बड़ी-बड़ी सिध्यों की भाद करूं तो उससे हमारा तो कुछ काम होगा नहीं फायदा नहीं होगा यहां मैंने इसलिए इसको थोड़ा विहवारी पक्ष्ट जो हम अपने जीवन में छोटा मोटा कर सकते हैं उसको हम जीवन में करें देखें यह नैतिक्ता जिसे कहते हैं मौरैलिटी अहिंसा सत्यास्ते ब्रह्मचरिय निस्वार्थता सबका जगत का कल्यान की भावना करना प्रार्थना करना प्रार्थना करना लोगों की कल्यान के लिए ये सारी बातें बहुत महत्पूर्ण हैं हमारा जीवन धीरे धीरे उसको करते करते परिवर्टित हो जाता है और आप जो लोग संभवता साहदक हैं वो बाद में लोग कहेंगे कि ये दस साल पंद्रा साल पहले वाले जो व्यक्ति हैं वो वक्ति नहीं रहे बदल गए थोड़ा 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 अभ्यास करते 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 ये अपने हाप में एक सिध्धी हमारे जीवन में चरित्र में परिवर्टा है स्वामी वेकांद ये ही कहते हैं धर्म का अर्थ है character building, मंदिर में जाना घंटी बजाना यह नहीं है, तो यह morality जिसको गहते हैं, और यह जो morality है, नेतिक जीवन है, यह भी दो प्रकार है, एक है subjective और यह का objective, subjective, subjective यहने मैं अपने जीवन में अहिंसा सत्य अस्ते का पालन करना हूँ, उसका जगत में प्रभाव पड़े या न पड़े, दूसरा है objective, यहने लोगों के विहवार के संबंद में, दूसरों के कल्यान के लिए इस नेतिकता को पालन करना, यह दो प्रकार के होती है, जो भी ह स्वामी जी कहते है, यहाँ योग का अभ्यास तो मैंने यहाँ पर इसमें नेतिकता को मैंने लिया है, क्योंकि योग का नेतिकता एक बहुत महत्पूर्ण अरश्यात रिक, नेतिकता के बिना योग संभव नहीं हमें, अब स्वामी जी आगे कहते हैं सिद्धिस are powers which mark success so practice and they may be produced by एक और बात यहां पर कहते हैं स्वामी जी किन्तु they may be produced by various means such as the repetition of a mantra by yoga, practice, meditation, fasting or even by the use of herbs and drugs किन्तु ये जो सिद्धियां है ये मंत्र जब वासादी, तपस्या, योगसादना इतना है नहीं और शदी, विशेश, आदी के विहवार धारा भी वो हो सकती है सिद्धियां पातेंजल योग सुत्र का चोथे अध्याय का पहला सुत्र है वहाँ पर यह कहा गया है कि और शदी मंत्र तप योग सिद्ध यह यहाँ अनफॉर्चुनेटली मैंने लिख रहा था आया नहीं कि मंत्र के द्वारा अगर आप मंत्र का जब करें तो सिद्धियां पराप्त हो सकती है तपस्या के द्वारा तपस्या यहने भगवान के नाम के जब के साथ साथ तप उपवास आदी करना फिर योग की बात तो हो ही गई है यहाँ तक कि और शदी के द्वारा दवाईयों के द्वारा सिद्धियां पराप्त हो सकती है और कुछ कमेंटरीस में उन लोगों ने कुछ सिथियां का बात में ने पढ़ी है अब यह मिलती है के नहीं मिलती है पता नहीं और एक आपने पता नहीं संभद था आपने सुना होगा LSD LSD है ना LSD एक पहले हुआ करती थी आजकल नहीं मिलती बायन कर दिया गया उसको बंद कर दिया अब दिश्टान्त के लीजे आप लीजे भंग गांजा चरस यह लोग क्यों लेते हैं उससे मनम की एक स्थिती ऐसी हो जाती है जो सामान्य प्रकायर का मन नहीं है उसमें थोड़ी सी एक स्पेशल स्टेट आ जाती है थोड़ा सा उसमें फरक इसी लिए लोग भंग गांजा का प्रभाव चलता है और उसके बाद में कुछ स्पेशल दर्शन होने लग जाते हैं मुझे यहाद है यहाँ पर जब हम थप पहले तो गर्मी की दुनों में साड़े तीन बजे चार बजे चाय होती है तो उसके साथ में कभी-कभी शर्बत बनाते थे उधर वारे स्वाश्रम में एक कृष्णा करके सेवक था, स्टाफ था कीचन में तो वो शर्बत बनाता था कभी आम का पना, कभी गुलाब का शर्बत, और कभी धंडाई है, धंडाई जानते हैं आप और धंडाई के साथ में रिवाज है, थोड़ी सी भांग मिलाना नौर्थिंडिया में ये बहुत प्रसित है, गर्मी के दुनों में थोड़ी इसी चरह सी भांग मिलाके धंडाई से मन बड़ा शान्त रहता है आनंद रहता है और उस दिन किसी को बताया नहीं और कृष्णा ने उसमें भांग में लाय थे थोड़ी सी हमको तो महलूम नहीं चाय पी इसके साथ में एक इलाज शर्बत पी लिया और उस दिन हम केदार गाट चले गए वो सबता हमें एक दिन जाते थे बैठकर ध्यान करते थे उस दिन ध्यान हमारा इतना अच्छा हुआ इतना गहरा और सपष्ट ध्यान हमने का रहे मार दिया हमने तो प्रेगरती काफी प्रेगरती कर लिया बाद मैं जब लोटके आया तो पता चला और उसका प्रभाव अलग-अलग लोगों पर हुआ उमेश महराज करके थे यहाँ पर सीनियर साथ हुए बहुत सुध्य साथ हुए आठ बजे रात को उन्होंने मुझे बुलाया नो बजे के अशोक देखो तो यह बिस्तर जो है वो उल्टा जा उपर जा रहा है घटिया जो हो है पीछे से उपर जा रही फिर एक ब्रह्मचारी था बिल्कुल नो बिस इसे कहते नहां जॉइन किया ही था वो मेरे से डरता था पर दोक्टर मेरे से दूर रहता था, बात नहीं करता था वो आयके मेरे पास में आदे घंटे तक बोलता चाला है ये प्रभाव पढ़ा तो औरशधी के कारण मन में प्रदाव पढ़ता है LST के बारे में मैं जानता हूँ कि जिन लोगों ने LST किया था उनोंने कहा था कि विभिन प्रकार के नए प्रकार का हमको दिष्टिकोन ये जो जगत जो है वो उसकी एक थर्ड डाइमेंशनल जैसे फोर्ड डाइमेंशनल ये नए उसका आयाम दिखने लग जाता था तो स्वामी जी ये पातनजल योग सुत्र में भी लिखा है स्वामी जी भी यहाँ पर इस बात को कहते है अब इसके आगे चलें एक धर्म मेज समाधी जो योगी योग सिद्धी समू में भी वेराग्य धारन करते हैं और समस्त कर्म फल का त्याग करते हैं उन्हें धर्म मेज नामक समाधी का लाब होता है जैसे मेज बरसता है उसी प्रकार से वे अपनी लब्ध योगा वस्ता के द्वारा चारों दिशाओं में धर्म या पवित्रता का प्रभाव विस्तार करते हैं ये धर्म में एक समाधी पातंजल योग सिद्र के प्रथम अध्याय में प्रथम अध्याय समाधी पाद दूसरा अध्याय साधन पाद तीसरा विभूतिपाद और चोथा कैवल्यपाद प्रथम अध्याय में समाधिपाद में कई प्रगार की समाधियों का वर्णार अल्रेडी है संप्रग्याद समाधि असंप्रग्याद समाधि उसके बाद वितर्क, विचार, आनंद, अस्मिता तो इस प्रकार से कई प्रकार के जिस जिस विशय पर आप मन को एकागर करेंगे उसके अनुसार अगर स्थूल वस्तु में मन को एकागर करेंगे तो वितर्ग समाधी होगी सूक्ष में विशय यानि आहिंसा सत्य इत्यादी विशय पर मन को एकागर करेंगे तो विचार समाधी होगी वा आनंद पर आनंद की समाधी होगी जब आनंद की अनुपूती करेंगे उसमें मन को एकागर करेंगे और फिर अस्मित आनुकत समाधी केवल अहंकार सुक्ष महंकार ये कौन है जो ध्यान कर रहा है उसमें करेंगे एकागर करेंगे तो वो समाधी होगा तो ये हो गए संप्रग्याद समाधी असंप्रग्याद समाधी जिमें कोई उसके उपर परे चलेगा तो ये सारा वर्णन है लेकिन वहाँ पर इसका वर्णन नहीं है यह चोथी प्रकार की है भिन्न प्रकार की समाधी है इसका वर्णन है कैवल्य पाथ चोथे अध्याय में और स्वामी जी उसको यहाँ पर छोटे से में बड़े अच्छी तरह उन्होंने समझा दिया जो योगी योग सिध्धी समवों में भी वहरा के धारन करते हैं अभी बात की है सभी योग सिध्धियां उनके हाथ में हैं स्वी राम क्रिश्म स्वामी पिवेकान स्वामी ब्रह्मारन यह लोग जो महापुरुष्थ है इनमें सिध्धियां थी लेकिन अभी हमने बात कहीं वहरा कि इससे क्या लेना देना हमें जैसे श्राम कृष्ण दिश्टान देते हैं ए व्यक्ति ने बहुत सी तपस्या करने के बाद में सिध्धी प्राप्ति की क्या पानी के उपर से चल के चला जाता हूं ऐ भगवार इतनी मेहनत करके तुमने क्या किया अरे वो एक आना या दो पैसा में नौका वाला तुमको उस पाहर लगा देगा ये किया तुमने अच्छा मैं उड़ के अमेरिका जा सकता हूं अरे इतनी मेहनत की वर्षों की तपस्या पंद्रा बीस तीस साल की तपस्या के बाद क्या है अरे टिकेट ले लो और चले जो तो विचार के तुमारा जब सिद्धी समुह में वेराग्य हो जाता है देखिए वेराग्य यहाँ पर छोटा सा शब्द है पातन जे लोक सुत्र में तो अभ़्यास वेराग्या अभ्यामतन निरोदर शरू शरू में है देखिए वेराग्य के बिना कोई साधना नहीं होती है यह हमेशा याद रखेगा हमेशा याद रखे भषास्त्र पढब लिजिए प्रवचन सुन लिजिए लेख लिख लिजिए अध्यात्मिक जीवन की बारे में लेकिन अगर जीवन में वेराग्य नहीं हो तो कुछ नहीं होने वाला और ये दूसरी चीज भी याद रखिए वेराग्य के बिना सुख भी नहीं सबसे ज़्यादा सुख अगर बिलता है तो वेराग्य में लगता है विजित्र बाद अरे राग में सुख होगा न जहां राग है आसकती है वहां सुख है विजित्र बाद अनासकती में सुख होता है राग में आसकती में बंधन होता है वेराग्य मेवा भयम भोगे रोग भयम कुलेचुति भयम ये मैं कई बार बता चुका हूँ भरत्री हरीका है वेरागिय Damn वो कहते है भोग में भय है भोगे रोग भयम भोग करोगे तो रोग होगा कुल है उससे चुति होगा धन होगा तो चोर होगे सब संसार की जतनी वस्तु आइए उसमें भाय लगाए होगा वहराग्य में भाय जो अभाय है वहराग्य में ही है और जहां अभाय है वहाँ सुख भी है तो वहराग्य से घबराना नहीं है यह हमारे जो संत लोग हैं महापुरूश हैं इनमें सिध्या थी लेकिन सिध्यों को वो जैसा कहा न श्री राम कृष्ण कहते थे विष्ठा समस्त थे तो स्वामे जी यहां कहते हैं कि जो योगी सिध्यों को विष्ठा समस्ता है वेराग करता है और समस्त कर्म फल का त्याग कर देते हैं मैंने शुम कर्म किया है मुझे नामयश मिलना चाहिए मुझे सुख मिलना चाहिए सब कुछ त्याग देता है उसे धर्म मेग नामक समाधी लाप दो दी मेग, क्लाउड, बादल धर्म का बादल, धर्म का क्लाउड तो उससे क्या होगा? धर्म की वर्षा होगी तो क्या है? जैसे मेग बरसता है उसी प्रकार वे अपनी लब्द योगा वस्था के द्वारा चारों दिशाओं में धर्म या पवित्रता का प्रभाविस्तार करते हैं जितने महापुरुष हो गए हैं, अवतारी हो गए हैं जहां कहीं जाते हैं, वहां जाते हैं वह सारा वातावरन परिवर्तित हो जाता है स्वामी ब्रह्मानजी, स्वामी विपेकानद, राटु महाराज जहां कहीं भी जाते थे, तुरियानजी जहां कहीं भी जाते थे, रहते थे, वह सारा वातावरन शांत धर्म का वातावरण शान्त प्रशान्ति आनंद सुख का एक वातावरण उस्वामे जी ये बहुत महक्त पूर्ण काते हैं चारों दिशाओं में धर्म या पवित्रता का प्रभाव विस्तार करते हैं तो ये तो जो सिध्ध मापुरुष है उनकी बाते कहीं पहले उन्होंने कहा जो मैचूर हैं बच्चे हैं वो सिध्धियों से आकरिष्ट होते हैं उसके बाद मैं कहा जो मैचूर हैं जो प्रतिष्टित हैं उनको सिध्धियों से प्रभाव नहीं बढ़ता उसके बाद सिध्धियों के कई कारण बताए और उसके बाद अब कहते हैं कि जो सिद्धियों से भी प्रभावित नहीं होते वो भी समाधी प्राप्त होती है वो एक मन में ऐसे प्रतिष्टित हो जाते हैं कि जहां कहीं भी जाते हैं तो उसका प्रभाव जहां भी जाते हैं वो वहाँ पर धर्म का वे विस्तार करतें अब इसके आगे एक थोड़ा सा हम प्रारम करी देतें English है न आपके पास Meditation is on a series of objects Concentration is on one object यह ठीक नहीं है यहां Meditation और Concentration को जिसने record किया उसने नहीं समझा है पातंजल योग सुत्र में Meditation और Concentration यह दो शब्द है इनका उपयोग धारना, ध्यान, समाधी के लिए किया गिया अब मैं बताने सकूंगा कि Concentration और किया कहा है Meditation यह ने धारना कहा है Concentration यह ने ध्यान कहा है और उसके बाद समाधी के लिए क्या उपयोग किया है यह नहीं है हिंदी में इसका जो अनुआद किया यह ठीक ठीक किया जब एक सद्रिश प्रत्य है, एक प्रत्य है कि लगातार आवरित्ती होती है तब ध्यान पदवाच्चे होता है तो समाधी में मन एक वस्तु के साथ ही तद्रूप हो जाता है अब यह थोड़ा सा बता दे आँ पातंजल योग सुत्र में तीन स्टेप्स को बर्णन किया गया धारना, ध्यान, समाधी धारना यहने क्या होता है देश बंधा चित्तस्य धारना और मैं हमेशा प्रैत्न करता हो कि बड़ी बात अपने जीवन में कितना हम उतार सकते हैं सादना कर सकते हैं मैं उसके उपर थोड़ा सा ध्यान दूई देश बंधा चित्तस्य धारना याने चित्त को किसी एक देश याने एक स्थान में धारण करके रखना उसको कहते हैं धारणा देश बंधा देश बंधा याने क्या हमारा रिदा है एक स्थान है इसमें मन को लगाओ मन को रिदे में ही लगाओ और कहीं नहीं जाने दो या फिर भ्रूमध्य में लगा कर रखो या फिर सिर पर लगा कर रखो ये देश रहस्तान या फिर सामने एक चित्र है उस पर लगा कर रखो और कहीं नहीं जाने दो मन को करके देखिए यह पहली प्रेक्टिस दूसरा है उसके बाद जब आपने किया आप लोगों को जो गुरु जो निर्देश देते हैं मंत्रित देते हैं जब करने का ध्यान करने को कहते हैं कि नहीं कहते हैं रिदे में ध्यान करो कमल का इंकल ना करो उसके बाद में से रिदय देखो पहले अच्छी तरह अभ्यास हो जाना चाहिए कि हम यहाँ पर मन को लगा सकते हैं तब तो ध्यान होगा ना पहले रदय में रदय रुपी स्थान में मन को धारन करना तत्र जहाँ पर आपने मन को धारन किया प्रत्यय एकतानता ध्यानम प्रत्यय याने जो भी कंटेंट है मन का जो विशय है उसको प्रत्यय कहते है वो प्रत्यय नाम हो सकता है रूप हो सकता है वो एक घटना हो सकती है जो भी मन में विचार उठे उसको कहते हैं प्रत्यय प्रत्यय एकतानता एक ही बार एक ही जरव तो राम किष्ण या राम का अपनः फोटो ध्यान किया अग उसको यहाँ पर रहत है राम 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 एक ही बार continuously वही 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 ध्यान करते रहना प्रद्य एक ठानता ध्याणम जब वो continuously होते रहेगा दो मिनिट, तीन मिनिट, चार मिनिट ऐसा होए तो वो ध्यान हो जाएगा स्वामी जी तो ये भी बताते हैं कि धारना याने 12 सेकंड 12 इंटू 12 144 ना 144 सेकंड अगर मन लगा रहे तो वो हो गया ध्यान और इनको बात 12 इंटू 12 इंटू 12 याने वह करीब 24 मिनिट से जादा अगर मन लगा रहे तो वो हो गया समाधी ये एक डेफिनेशन यहाँ पर कहते हैं समाधी में मन एक वस्तू के साथ ही तद्रूप हो जाता है लेकिन पातंजेल योग सुत्र में समाधी की एक भिन्न परिभाशा की तत्र प्रत्य एक तानत अध्यानम तदेव अर्थ निर्भासा स्वरूप शुन्यमिव समाधी मतलब ये है कि वहाँ पर वह जो अर्थ है जिस वस्तू का मैं ध्यान कर रहा हूँ वही बना रहेगा स्वरूप शुन्यमिव मैं अपना स्वरूप भूल जाता हूँ मैं ध्यान कर रहा हूँ ये भूल गया मैं उस ध्यान के विशे के साथ एक हो गया जो स्वामी जी कहते हैं समाधी में मन एक वस्तु के साथ ही तदरूप हो जाता है मैं ध्यान कर रहा हूँ, राम टृष्ण का ध्यान कर रहा हूँ ये जो अंतर हो समाप्त ये समाधी हो गई तो पातनजल योगसुत्र की बात ही सुमी जी यहां पर कह रहे हैं इसके बाद में आगती हैं सिथिया लेकिन पहले सिधियों की बात हो गई जो भी हो तो ये चीज़ें एक अभ्यास की बात है हम लोग उनको करना है सीधी बात है सरल बात है उसमें स्वामी विवेकानन के पातंजल योग सुत्र पर कमेंटरी जो है और राज योग पर है उसमें स्वामी जी धारना और ध्यान की बात विस्तार से समझाते है पर मुख्य बात यह है पहले मन को एक स्थान पर लगाने का प्रहतन तो करिए यहां रिदे में एक कमल की चिंद का ध्यान कीजिए सोचे कि एक कमल है उपर की और खिला हुआ है हम जब कभी रिट्रीट में जाते हैं हम ने ध्यान कराया था नहीं आप उसमें पताय था हम ने कमल की बात की थी तो वो आप कमल की दियान कीजिये और उसके बात में जो इष्ट है उसको वहाँ पर बैठ के देखिए और वेसाई उसी पर मन को लगाया रखिए अब कमल और इष्ट क्यों किया? क्योंकि मन हमारा भागता है मन एक चीज में रुखेगा नहीं भागेगा तो फिर क्या करते हैं? अच्छा कि इष्ट का ध्यान करना है तो फिर शी राम क्रिष्णे का सिर का ध्यान कीजे फिर उनके कपड़े का ध्यान कीजे उनके हातों का ध्यान कीजे उनके चर्णों का ध्यान कीजे क्यों? मन हमारा भाग अरे अल्टिमेटली तो एक ही राम क्रिष्णे पर आना है एक में नहीं होता है लोग कहते हैं कि हम चर्णों का ध्यान करते हैं तो सिर का ध्यान नहीं होता सिर का ध्यान करते हैं तो चर्णों का ध्यान नहीं होता तो यहां पर यही बात कही कि एक प्रत्याय में एक स्थान पर मन को लगाईए रिदय में उसके बाद में वहीं पर जो इश्ट है उसका कंटीनियूसली उसका चिंतन कीजिए और उसके बाद में एक स्थितिया आएगी समाधी की जब आप इतने तनमय हो जाएंगे कि अब मन को भूल जाएंगे अपने आपको भूल कर उसके साथ आप एक हो जाएंगे तो आज यही हम सब्द करते हैं क्योंकि उसके बाद में दूसरा विशय आजायेगा और बिलकुल भिन्ने विशय है एक ज्ञान का विशय आजाता है पुरुष प्रकृति की बात आजाती है भिन्न विशय है उसको हम यहाई छोड़ेंगे अगली बार से शनिवार को पाठोगा तम देशिकेंद्रम परमं पवित्रम विश्वस्य पालं मधुरं यतिंद्रम इताय नर्णाम नरमूर्तिमंतं विवेक आनंदमहु नमानी नमह श्री अतिराजाय विवेक आनंदसूरे सच्चित सुखस्वरूपाय स्वामिने तापहरुने सच्चित सुखस्वरूपाय स्च्चित सुखस्वरूपाय स्च्चित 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 झाल झाल